एक पुजारी कार से कहीं जा रहा था। रास्ते में उसने एक बहुत ही सुंदर खेत देखा। वह कार रोककर बाहर आया और खेत के किनारे खड़ा होकर उसमें लहलाती हुई फसलों की तारीफ करने लगा। उस खेत का मालिक ट्रैक्टर चला रहा था। पुजारी को देखकर किसान ट्रैक्टर चलाता हुआ उसके पास आया। पुजारी ने उससे कहा, ईश्वर ने तुम्हें बहुत सुंदर खेत दिया है, तुम्हें उनका एहसानमंद होना चाहिए। किसान ने जवाब दिया, हाँ, ईश्वर ने मुझे बहुत ही अच्छा खेत दिया है और इसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ, लेकिन आपको इसे उस समय देखना चाहिए था जब ईश्वर ने सारा खेत अपने हाथों में रखा हुआ था। दोस्तों, सफलता इत्तेफाक की देन नहीं है, ये हमारे नज़रिए का नतीजा होती है और अपना नज़रिया हम खुद ही चुनते हैं, इसलिए सफलता इत्तेफाक से नहीं मिलती बल्कि हम उसका चुनाव करते हैं। संघर्ष। जीव विज्ञान के एक अध्यापक अपने छात्रों को पढ़ा रहे थे कि सूढ़ी तितली में कैसे बदल जाती है। उन्होंने छात्रों को बताया कि कुछ ही घंटों में तितली अपनी खोल से बाहर निकलने की कोशिश करेगी। उन्होंने छात्रों को आगाह किया कि वे खोल से बाहर निकलने में तितली की कोई मदद ना करें। इतना कहकर वे कक्षा से बाहर चले गए। छात्र इंतजार कर रहे थे, तितली खोल से बाहर निकलने के लिए संघर्ष करने लगी। छात्रों को उस पर दया आ गई। उन्होंने अपने अध्यापक की सलाह न मानते हुए उस तितली की खोल से निकलने में मदद करने लगे। उन्होंने खोल को तोड़ दिया, जिसकी वजह से तितली को बाहर निकलने के लिए और मेहनत नहीं करनी पड़ी, लेकिन वो थोड़ी ही देर में मर गई। वापस लौटने पर शिक्षक को सारी घटना मालूम हुई। तब उन्होंने छात्रों को बताया कि खोल से बाहर आने के लिए तितली को जो संघर्ष करना पड़ता, उसी की वजह से उसके पंखों को मजबूती और शक्ति मिलती। यही प्रकृति का नियम है। दोस्तों, अपनी ज़िंदगी पर भी यही उसूल लागू कीजिए। ज़िंदगी में कोई भी कीमती चीज़ बिना संघर्ष के नहीं मिलती। सफलता की हर कहानी महान असफलताओं की भी कहानी है। असफलता सफलता हासिल करने का राजमार्ग है। एक आदमी की ज़िंदगी की कहानी बड़ी ही मशहूर है। यह आदमी 21 साल की उम्र में व्यापार में नाकामयाब हो गया, 22 साल की उम्र में वह एक चुनाव हार गया, 24 साल की उम्र में उसे व्यापार में फिर असफलता मिली, 26 साल की उम्र में उसकी पत्नी मर गई, 27 साल की उम्र में उसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया, 34 साल की उम्र में वह कांग्रेस का चुनाव हार गया, 45 साल की आयु में उसे सीनेट के चुनाव में हार का सामना करना पड़ा, सैंतालीस साल की उम्र में वह उपराष्ट्रपति बनने में असफल रहा, उनचास साल की आयु में उसे सीनेट के एक और चुनाव में हार मिली और वही आदमी बावन साल की उम्र में अमेरिका का राष्ट्रपति चुना गया। वह आदमी लिंकन था। क्या आप लिंकन को असफल मानोगे? वे शर्म से सिर झुकाकर मैदान से हट सकते थे और अपनी वकालत फिर से शुरू कर सकते थे, लेकिन लिंकन के लिए हार केवल एक भटकाव थी, सफ़र का अंत नहीं। पैंसठ साल की उम्र में कर्नल सैंडर्स के पास पूंजी के नाम पर एक पुरानी कार और सामाजिक सुरक्षा से मिला सौ डॉलर का चेक ही था। उन्होंने महसूस किया कि अपनी हालत बेहतर बनाने के लिए उन्हें कुछ करना चाहिए।
उन्हें अपनी माँ का फ्राइड चिकन बनाने का नुस्खा याद आया और वे उसे बेचने निकल पड़े। क्या हम जानते हैं कि पहला ऑर्डर हासिल करने से पहले उन्हें कितने दरवाजे खटखटाने पड़े? एक अंदाज़ के मुताबिक पहला ऑर्डर हासिल होने से पहले उन्हें हज़ारों दरवाजे खटखटाने पड़े। हम में से ज़्यादातर लोग तीन बार, दस बार, अधिक से अधिक सौ बार कोशिश करके हार मान लेते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की। वॉल्ट डिज्नी जब युवक थे तो कई अखबारों के संपादकों ने उन्हें ये कहकर लौटा दिया कि उनमें प्रतिभा है ही नहीं। एक दिन एक चर्च के पादरी ने उन्हें कुछ कार्टून बनाने का काम दिया। डिज्नी चर्च में शेड के नीचे काम कर रहे थे। वहाँ चूहे उधम मचा रहे थे। एक चूहे को देखकर उनके मन में एक कार्टून बनाने का ख्याल आया। वहीं से मिक्की माउस का जन्म हुआ। दोस्तों, सफल लोग महान काम नहीं करते, वो छोटे छोटे कामों को महान ढंग से करते हैं। सफलता की सारी कहानियों के साथ महान असफलताओं की भी कहानियाँ जुड़ी हैं। फ़र्क केवल इतना था कि हर असफलता के बाद वे जोश के साथ फिर से खड़े हुए। सन 1914 में थॉमस एडिसन की फैक्ट्री जल गई। उस समय उनकी उम्र सड़सठ साल थी। एडिसन जवान नहीं रह गए थे और फैक्ट्री का बीमा बहुत थोड़े पैसों का था। इसके बावजूद अपनी ज़िंदगी भर की मेहनत को धुआं बनकर उड़ते हुए देखकर उन्होंने कहा, ये बर्बादी बहुत कीमती है। हमारी सारी गलतियां जलकर राख हो गईं। मैं ईश्वर को धन्यवाद देता हूँ कि उसने हमें नई शुरुआत करने का मौका दिया। क्या नज़रिया है दोस्तों। इसी तबाही के तीन हफ्ते बाद ही उन्होंने फोनोग्राफ का आविष्कार किया। सफल लोगों की असफलताओं के ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। हमें रास्ते में ठोकरें ज़रूर लगेंगी, लेकिन हर ठोकर लगने के बाद खुद से पूछिए कि हमने इस तजुर्बे से क्या सीखा। तभी हम रास्ते के रोड़े को कामयाबी की सीढ़ी बना पाएंगे। दोस्तों, ज़िंदगी उस रेस्टोरेंट की तरह है जहां हमको खुद सर्विस करनी पड़ती है। वहां हम अपनी ट्रे उठाते हैं, खाना चुनते हैं और उसका भुगतान करते हैं। अगर हम कीमत चुकाने को तैयार हैं तो वहाँ से कोई भी चीज़ ले सकते हैं। अगर हम कैफेटेरिया में किसी के आकर खाना परोसने का इंतज़ार करेंगे तो इंतज़ार ही करते रह जाएंगे। ज़िंदगी भी वैसी ही है, हम चुनाव करते हैं और फिर कामयाब होने के लिए कीमत चुकाते हैं। दोस्तों, इंद्रधनुष के बनने के लिए बारिश और धूप दोनों की ज़रूरत होती है। हमारी ज़िंदगी भी कुछ ऐसी ही है। उसमें सुख है तो दुख भी है, अच्छाई है तो बुराई भी है और उजाला है तो अंधेरा भी है। जब हम मुसीबत का सामना सही तरीके से करते हैं तो और मजबूत बन जाते हैं। रिचर्ड ब्लेशनिडेन सेंट लुइस विश्व मेले में भारतीय चाय का प्रचार करना चाहते थे। वहाँ काफ़ी गर्मी थी, इसलिए उनकी चाय कोई पीना नहीं चाहता था। उसी बीच उन्होंने देखा कि ठंडे ड्रिंक्स की खूब बिक्री हो रही है। उनके मन में ख्याल आया कि क्यों ना अपनी चाय में चीनी मिलाकर उसे ठंडे ड्रिंक के रूप में बेचें। उन्होंने ऐसा ही किया। लोगों ने उनकी ड्रिंक को खूब पसंद भी किया। दुनिया में ठंडी चाय का चलन वहीं से शुरू हुआ। इंसान को कामयाब बनाने वाली खूबियाँ। इच्छा।
एक युवक ने सुकरात से सफलता का रहस्य पूछा। सुकरात ने उससे दूसरे दिन नदी के किनारे मिलने के लिए कहा। दूसरे दिन युवक सुकरात से मिलने नदी के किनारे पहुंचा तो उन्होंने उसे नदी की ओर चलने के लिए कहा। जब पानी उसकी गर्दन तक पहुंच गया तो सुकरात ने अचानक युवक का सिर पानी में डुबो दिया। युवक पानी से बाहर निकलने के लिए छटपटाने लगा, पर सुकरात काफ़ी मजबूत थे। उन्होंने युवक को पानी में डुबोए रखा। युवक का शरीर जब नीला पड़ने लगा तब सुकरात ने उसका सिर पानी से बाहर निकाला। सिर पानी से बाहर निकलते ही युवक ने सबसे पहले हवा में एक गहरी सांस ली। सुकरात ने युवक से पूछा, जब तुम पानी के अंदर थे तो तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत सबसे ज़्यादा महसूस हो रही थी? युवक ने जवाब दिया, हवा की। सुकरात ने कहा, सफलता का यही रहस्य है। जब तुम्हें सफलता हासिल करने की वैसी ही तीव्र इच्छा होगी जैसे कि पानी के अंदर हवा के लिए हो रही थी, तब तुम्हें सफलता मिल जाएगी। गहरी इच्छा हर उपलब्धि की शुरुआती बिंदु होती है। जिस तरह आग की छोटी लपटें अधिक गर्मी नहीं दे सकती, वैसे ही कमज़ोर इच्छा बड़े नतीजे नहीं दे सकती। वचनबद्धता, कमिटमेंट। वचनबद्धता की इमारत ईमानदारी और समझदारी के खंभों पर टिकी होती है। विंस लॉम्बार्डी का कहना है, किसी व्यक्ति के जीवन की क्वालिटी उसके बेहतर काम करने की कमिटमेंट पर निर्भर करती है, फिर चाहे उसका कार्यक्षेत्र कोई भी हो। जिम्मेदारी। चरित्रवान लोग जिम्मेदारियों को कबूल करते हैं और जिम्मेदार लोग अपनी गलतियों को कबूल करते हैं और उनसे सीखते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी गलतियों से कभी नहीं सीख लेते। एक कंपनी का प्रेसिडेंट रिटायर हो रहा था। विदाई की पार्टी के बाद उसने कंपनी के नए प्रेसिडेंट को दो लिफाफे देते हुए कहा, अगर तुम्हारे सामने कोई ऐसी समस्या आ जाए जिसे तुम खुद हल ना कर पाओ तो पहला लिफाफा खोल लेना। इसी तरह की समस्या फिर आने पर दूसरा लिफाफा खोल लेना। कुछ साल बाद नए प्रेसिडेंट के सामने एक बड़ी समस्या आई। उसने सुरक्षित रास्ता अपनाते हुए पिछले प्रेसिडेंट का दिया पहला लिफाफा खोला। उसमें लिखा था, सारा दोष पिछले वाले प्रेसिडेंट पर डाल दो। उसके कुछ साल बाद एक और समस्या आई तो नए प्रेसिडेंट ने दूसरा लिफाफा खोला। उसमें लिखा था, आने वाले प्रेसिडेंट के लिए दो लिफाफे तैयार करो। दोस्तों, जिम्मेदारी से काम करो, लेकिन अपने गलत कामों के लिए किसी और को जिम्मेदार मत ठहराओ। कड़ी मेहनत। लूसिल बॉल का कहना है, भाग्य। मैं भाग्य के बारे में कुछ नहीं जानता। मैंने इस पर कभी भरोसा नहीं किया और जो लोग इस पर एतबार करते हैं मुझे उनसे डर लगता है। मेरे लिए भाग्य का मतलब है कड़ी मेहनत और अवसर की पहचान। दोस्तों, आप जितनी कड़ी मेहनत करेंगे भाग्य आप पर उतना ही मेहरबान होगा। चरित्र। किसी आदमी का चरित्र उसके नैतिक मूल्यों, विश्वासों और व्यक्तित्व से मिलकर बना होता है। इसकी झलक हमारे व्यवहार और कार्यों में दिखाई देती है। दोस्तों, जॉर्ज वॉशिंगटन का कहना था, मुझे उम्मीद है कि मेरे पास उस चीज़ को कायम रखने लायक दृढ़ता और सद्गुण हमेशा बने रहेंगे जिसे मैं अपनी उपाधियों से भी कहीं अधिक कीमती मानता हूँ।
और वो चीज़ है एक ईमानदार आदमी का चरित्र। सकारात्मक सोच। सकारात्मक विश्वास का मतलब आत्मविश्वास से भरा नज़रिया है, जो तैयारी से उपजता है। दोस्तों, कोशिश के बिना सकारात्मक नज़रिया ख्याली पुलाव पकाने जैसा है। सकारात्मक विश्वास का एक उदाहरण है। कई साल पहले लॉकडीन ने L one zero one one transistor हवाई जहाज़ बनाया। उस जेट विमान की शक्ति और सुरक्षा प्रणालियों की जांच करने के लिए लॉकडीह कंपनी ने 18 महीने तक कठोर से कठोर परीक्षण किए, जिसमें उनके 1.5 बिलियन डॉलर लगे। हाइड्रोलिक जैक, इलेक्ट्रॉनिक सेंसर और एक कंप्यूटर की मदद से उस जहाज़ ने एक भी गड़बड़ी के बिना छत्तीस हज़ार उड़ानें भरी। किसी जहाज़ को इतनी उड़ानें भरने में सौ साल लग जाएंगे। हज़ारों परीक्षण के बाद उस जहाज़ को आखिरकार उड़ान भरने की इजाज़त दी गई। क्या लॉकडीह कंपनी इस विमान पर पूरा भरोसा कर सकती है? यकीनन। इसको तैयार करने के लिए कड़ी मेहनत की गई है, इसलिए पूरे यकीन से कहा जा सकता है कि यह उड़ान भरने के लिए पूरी तरह सुरक्षित है। दृढ़ता की शक्ति। महान वायलिन वादक फ्रिट्ज क्रिस्लर से किसी ने पूछा, आप इतनी अच्छी वायलिन कैसे बजा लेते हैं? क्या ये भाग्य की देन है? उन्होंने जवाब दिया, यह अभ्यास का नतीजा है। अगर मैं एक महीने तक अभ्यास न करूं तो मेरे वायलिन बजाने में फ़र्क आ जाएगा और इसे श्रोता भी महसूस कर सकते हैं। अगर मैं एक सप्ताह तक अभ्यास न करूं तो मेरी पत्नी फ़र्क को बता सकती है और अगर मैं एक दिन अभ्यास न करूं तो मैं खुद इस फ़र्क को बता सकता हूं। दृढ़ता प्रतिबद्धता का परिणाम होती है और उसी से संकल्प का जन्म होता है। धैर्य आनंद देता है। दृढ़ता एक फैसला है। ये फैसला लेकर आदमी खुद से कोई काम पूरा करने का वचन देता है। अपने काम में गर्व महसूस करें। तीन लोग ईंटों की चुनाई कर रहे थे। एक आदमी ने उनसे पूछा, आप क्या कर रहे हैं? उसमें से एक ने जवाब दिया, तुम्हें दिखाई नहीं देता, मैं रोजी कमा रहा हूँ। दूसरे ने जवाब दिया, तुम्हें दिखाई नहीं देता कि मैं ईंटें चुन रहा हूँ। तीसरे ने जवाब दिया, मैं एक सुंदर स्मारक बना रहा हूँ। वे एक ही काम को कर रहे थे, लेकिन उसके बारे में उन तीनों के बिल्कुल अलग अलग नज़रिए थे। क्या उनके नज़रिए का उनके काम पर भी असर पड़ेगा? जवाब है, ज़रूर पड़ेगा। दोस्तों, उत्तमता तब हासिल होती है जब काम करने वाले को अपना सबसे उत्तम प्रदर्शन करके गर्व महसूस होता है। शिष्य बनने की इच्छा रखिए, कोई सलाहकार ढूंढिए। ईश्वर और गुरु दोनों सामने खड़े हों तो शिष्य सबसे पहले किसे प्रणाम करेगा? भारतीय परंपरा के अनुसार वो पहले गुरु को प्रणाम करेगा, क्योंकि उसकी सहायता और मार्गदर्शन के बिना शिष्य ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकता। सलाहकार या गुरु ऐसा इंसान होता है जिसके बीते कल का तजुर्बा हमारे आने वाले कल को संवार सकता है। किसी सलाहकार को सावधानी से चुनिए। अच्छा सलाहकार हमको रास्ता और दिशा दिखाएगा, जबकि बुरा सलाहकार हमको भटकाएगा।
अपने सलाहकार को सम्मान दीजिए। उत्सुक प्रकृति के शिष्य बनिए। उत्सुक शिष्य को अपने गुरु से सबसे उत्तम उपलब्धि प्राप्त होती है। अच्छे गुरु हमारी प्यास बुझाते नहीं, बल्कि हमारे प्यास को जगाते हैं। वे हमको उस राह पर आगे बढ़ाते हैं जिस पर चलकर सवालों के जवाब हासिल होते हैं। दोस्तों, कॉनरेड हिल्टन का कहना है कि सफलता का संबंध काम से है। सफल लोग हमेशा गतिशील रहते हैं। वे गलतियां करते हैं पर मैदान नहीं छोड़ते। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी को हमारी ये समरीज पसंद आ रही होंगी, लेकिन इसे सिर्फ सुनिए नहीं बल्कि अपने जीवन में भी आत्मसात करिए और दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जोश और उमंग के साथ। धन्यवाद।